Students, welcome to my channel Ayesha legal institution. I hope you all be good. आज की वीडियो में हम जो है तीनों कॉन्स्टिट्यूशन के एमसीक्यूज़ को डिस्कस करेंगे। Lat के हवाले से ये जो है बहुत इम्पोर्टेंट है। पाकिस्तान के पाक स्टडी का जो पोर्शन है उसमें जो है इस ये एमसीक्यूज़ आ सकते हैं आपको। तो आज हम जो है सिर्फ नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के कॉन्स्टिट्यूशन को डिस्कस करेंगे। कल जो है वो फिर नाइनटीन सिक्सटी टू और उसके बाद जो है नाइनटीन सेवेंटी थ्री। तो जो पहला जो है इसमें लिखा है वो है जी constitution of nineteen fifty six was passed from National Assembly on, कि नाइनटीन फिफ्टी सिक्स जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो एक बिल के तौर पे नेशनल असेंबली ने कब पास किया था, तो वो डेट लिखी हुई है जी twenty nine February nineteen fifty six को। तो ये इस डेट को जो है ये कॉन्स्टिट्यूशन पास किया गया था। उसके बाद दूसरा है in formation of first constitution played very important role. किसने कॉन्स्टिट्यूशन की फॉर्मेशन में जो है वो बहुत अहम किरदार अदा किया है, तो वो चौधरी मोहम्मद अली हैं जिन्होंने बहुत अहम किरदार अदा किया है। उसके बाद आगे है कि constitution of nineteen fifty six was enforced on, कि किसने जो है वो नाइनटीन फिफ्टी सिक्स किस डेट को जो है ये कॉन्स्टिट्यूशन इन्फोर्स हो गया था, मतलब कि मुल्क में नाफिज हो गया था। नाफिज ये किस डेट को हो गया था वो हम देखने लगे हैं। वो हुआ था twenty third March nineteen fifty six को, ठीक है। उसके बाद है कि जो फोर है वो क्या है जी, फोर आर्टिकल पे ये लिखा है the constitution of nineteen fifty six was framed by the constituent assembly in the name of, कि कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ने जो है वो कब किया था नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेम, तो वो किया था पीपल्स के नाम पे जो है फ्रेम किया था। फिर पांचवें में the constitution of nineteen fifty six was to assented by the, किसने इसे असेंट किया था, तब हमें यही पता है कि एक ही होता था तो वो गवर्नर जनरल का होता था, प्रेसिडेंट का तो अब है, तो पहले गवर्नर जनरल का था तो गवर्नर जनरल ने। उसके बाद सिक्स पे है constitution of Pakistan nineteen fifty six declared Pakistan as Islamic Republic of Pakistan, मतलब कि जो कॉन्स्टिट्यूशन था नाइनटीन फिफ्टी सिक्स का उसमें पाकिस्तान का नाम था इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। तो अब भी जो कॉन्स्टिट्यूशन है नाइनटीन सेवेंटी थ्री का उसमें पाकिस्तान का नाम क्या है, the Islamic Republic of Pakistan. उसके बाद कह रहा है सेवन पे कि definition of the state was provided in the article of the constitution of nineteen fifty six. ये कह रहा है कि कौन सा आर्टिकल है नाइनटीन फिफ्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशन का जो कि रिलेट है डेफिनेशन ऑफ स्टेट, जिसमें रियासत की जो है वो तारीफ की गई है, वो कौन सा आर्टिकल है, तो वो आर्टिकल थ्री है। तो अब जो नाइनटीन सेवेंटी थ्री का कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें जो आर्टिकल टू है वो डील करता है आपका स्टेट की डेफिनेशन से। नाइनटीन फिफ्टी सिक्स का डील करता है आर्टिकल थ्री स्टेट की डेफिनेशन से और नाइनटीन सेवेंटी थ्री का आर्टिकल टू डील करता है स्टेट की डेफिनेशन से। बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है एट के part of the Constitution of nineteen fifty six was granting fundamental rights के कौन से पार्ट में जो है वो फंडामेंटल राइट्स लिखे गए हैं कॉन्स्टिट्यूशन के, तो वो पार्ट टू में जो है वो लिखे गए हैं। उसके बाद है according to nineteen fifty six there shall be dash form of government in country, के गवर्नमेंट की कौन सी फॉर्म होगी मुल्क में, तो वो पार्लियामेंट्री होगी। तो अब भी जो है नाइनटीन सेवेंटी थ्री के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है वो क्या होगी, वो पार्लियामेंट्री होगी। फिर टेन पे है कि according to constitution of nineteen fifty six was the head of the state, state का हेड कौन होगा, प्रेसिडेंट। तो अब भी जो नाइनटीन सेवेंटी थ्री का कॉन्स्टिट्यूशन है वो भी यही कहता है कि जो स्टेट का हेड होगा वो कौन होगा, प्रेसिडेंट ही होगा। उसके बाद है minimum age to become president was held dash year in nineteen fifty six के प्रेसिडेंट के लिए कितनी एज कहा गई थी कि होनी ज़रूरी है, फोर्टी, और अब के प्रेसिडेंट के लिए जो है वो फोर्टी फाइव कही गई है नाइनटीन सेवेंटी थ्री के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक। नेक्स्ट है कि हम ट्वेल्व पे कि ट्वेल्व है कि according to the constitution of nineteen fifty six there shall be legislature in a country, कि लेजिस्लेचर किस तरह की होगी, तो लेजिस्लेचर तब जो थी नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के मुताबिक यूनिकैमरल, मतलब कि सिर्फ एक हाउस होगा, ओनली वन हाउस। तो अब का जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें कितने हाउसेज हैं, वो टू हाउसेज पे कंसिस्ट है, यानी कि वो क्या है, यूनिकैमरलिज्म नहीं बी कैमरल है। नाइनटीन सेवेंटी थ्री के कॉन्स्टिट्यूशन में जो हमारा पार्लियामेंट है, जो लेजिस्लेशन है, वो कितने हाउसेज पे कंसिस्ट है, टू हाउसेज पे। तो अब अगर आपको क्वेश्चन आ जाता है, एमसीक्यूज आ जाता है कि जो नाइनटीन सेवेंटी थ्री का कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें लेजिस्लेशन कैसी है, तो वो बी कैमरल है, यानी कि वो टू हाउसेज पे कंसिस्ट है। उसके बाद है thirteen, according to constitution of nineteen fifty six dash was the highest court of country, country की जो हाईएस्ट कोर्ट है वो कौन सी होगी, तो तब फेडरल कोर्ट जो थी वो हाईएस्ट कोर्ट थी, और अब जो हाईएस्ट कोर्ट है वो है जी हमारी सुप्रीम कोर्ट नाइनटीन सेवेंटी थ्री के मुताबिक। तो मुल्क में जो है एक सुप्रीम कोर्ट है, बाकी पांच जो हैं वो हैं जी हमारी हाई कोर्ट्स, पांच जो हैं वो हैं हाई कोर्ट्स। उसके बाद आगे है फोर्टीन के according to the constitution of nineteen fifty six dash were declared as national language, कि नेशनल लैंग्वेज का क्या होनी चाहिए, पाकिस्तान की नेशनल लैंग्वेज क्या थी नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के मुताबिक। तो तब जो है पार्टीशन नहीं थी हुई हुई बंगाल की और पाकिस्तान की, तो उर्दू और बंगाली जो है वो नेशनल लैंग्वेज थी। लेकिन अब जो है नाइनटीन सेवेंटी थ्री के मुताबिक अब जो नेशनल लैंग्वेज है वो है हमारी उर्दू, और उर्दू के साथ साथ इंग्लिश, इंग्लिश जो है ये हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज है। उसके बाद है कि फिफ्टीन है कि according nineteen fifty six constitution provided dash form of government for the country, किस तरह की उसने फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट प्रोवाइड की थी, वो कह रहा है कि तब जो है यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट उन्होंने प्रोवाइड की थी, ठीक है।
एक क्वेश्चन था कि किस तरह की गवर्नमेंट जो है वो प्रोवाइड की गई थी, तो वो थी federal form of government provide की गई थी। अब हमारे सामने है सिक्सटीन के Constitution of nineteen fifty six was consisting, कितने आर्टिकल पे मुश्तमिल है और कितने उसके पार्ट्स हैं। तो आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो दो, जो पहले था नाइनटीन फिफ्टी सिक्स का वो दो सौ चौंतीस आर्टिकल्स और तेरह पार्ट्स पे मुश्तमिल है, लेकिन जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन है वो दो सौ अस्सी आर्टिकल और सात पार्ट पर मुश्तमिल है, यानी कि नाइनटीन सेवेंटी थ्री का कॉन्स्टिट्यूशन यही अब जो है वो स्टिल यूज़ हो रहा है। तो दो सौ अस्सी आर्टिकल और सात पार्ट पर ये मुश्तमिल है। उसके बाद सेवनटीन है Constitution of nineteen fifty six part was dealing with fundamental, ये तो हम पीछे भी पढ़ के आए हैं कि कौन सा पार्ट डील करता है, पार्ट टू डील करता है फंडामेंटल राइट के रिलेटेड। फंडामेंटल राइट्स क्या होते हैं? फंडामेंटल राइट्स होते हैं जैसे राइट ऑफ लाइफ हो गया, राइट ऑफ स्पीच हो गया, right of freedom of life हो गया, ये सारे राइट रहते हैं इसमें। उसके बाद है eighteen Constitution of nineteen fifty six prevail for, ये कितनी देर के लिए मतलब कि नाफिज रहा मुल्क में, कितनी देर के लिए रहा, तो सिर्फ दो साल के लिए, ठीक है। तो लेकिन जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन है नाइनटीन सेवेंटी थ्री का, ये कितनी देर के लिए मुल्क में चल रहा है, तो ये अभी भी है, ये अभी भी जो है प्रीवेल उसी तरह से यूज़ हो रहा है, ठीक है। तो इसमें अमेंडमेंट की जा रही है, अमेंडमेंट करके थोड़ा बहुत चेंज करके, तो इसी तरह से स्टिल आज भी ये यूज़ हो रहा है। अब आगे the Constitution of nineteen fifty six was abrogated on, कि जो नाइनटीन फिफ्टी सिक्स का कॉन्स्टिट्यूशन था उसे कब ख़त्म कर दिया गया, तो इसे ख़त्म किया गया था अक्टूबर नाइनटीन फिफ्टी एट को। तो अब का जो नाइनटीन सेवेंटी थ्री का कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, इसे भी अब्रोगेट कर दिया? नो, ये अभी भी स्टिल वैसे ही जो है मुल्क में यूज़ हो रहा है। The Constitution of nineteen fifty six was enacted by the assembly in the name of, कि जो constitution of nineteen fifty six है वो कब नेशनल असेंबली ने क्या नेम उसको इनेक्ट किया गया नेशनल असेंबली को, तो वो नाम है in the name of peoples. उसके पास ट्वेंटी सेवन है, ट्वेंटी वन है strength of membership of National Assembly according to nineteen fifty six Constitution, कि नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक नेशनल असेंबली के नशिस्तों की तादाद कितनी होगी, तो वो तीन सौ दस होगी नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के मुताबिक। तो जो नाइनटीन सेवेंटी थ्री का कॉन्स्टिट्यूशन है उसके मुताबिक नेशनल असेंबली की नशिस्तों की तादाद है थ्री फोर्टी टू। अब जो नेशनल असेंबली के नशिस्तों की तादाद है वो थ्री फोर्टी टू है। उसके बाद है Constitution of nineteen fifty six provide dash form of election, के कौन सा फॉर्म ऑफ इलेक्शन जो है वो नाइनटीन फिफ्टी सिक्स का कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड करता है, तो वो डायरेक्ट फॉर्म ऑफ इलेक्शन है। तो आ, ये बस इसमें है। तो आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो indirect form of election provide करता है। उसके बाद है Constitution of nineteen fifty six provide citizenship of the citizens of the country, कह रहा है कि कौन सी सिटीजनशिप प्रोवाइड करता है आपका कॉन्स्टिट्यूशन, तो वो प्रोवाइड करता है सिंगल। तो आपका कॉन्स्टिट्यूशन जो है नाइनटीन सेवेंटी थ्री का वो भी सिंगल सिटीजनशिप प्रोवाइड करता है, एक ही शहरियत प्रोवाइड करता है। मतलब जैसे बाज़ ममालिक होते हैं वहाँ पे उनके शहरियत को जो है दो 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 सिटीजनशिप हासिल होती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल स्विट्ज़रलैंड की हम एग्जांपल ले लेते हैं, तो वहाँ पे कैंटोन्स भी हैं, तो उनके जो मेंबर्स होते हैं उनको स्टेट की भी जो मतलब उनके कंटोन्स हैं उनके भी उनको जो है मिल जाती हैं शहरियत, और उसके बाद जो सिटीज़नशिप है उसे स्विट्ज़रलैंड की वो भी उनके पास होती है। हमारा लास्ट पेज रह गया है, तो इसमें ये बताया गया है कि according to nineteen fifty six constitution power and authority were, किसके हाथ में जो है वो पावर्स होंगी, अथॉरिटी किसके हाथ में होंगी, तो वो होंगी जी in the hand of centre और इन हैंड ऑफ प्रोविंसेस के, दोनों के हाथ में जो है वो पावर होगी। इसी तरह से अब जो है अब के कॉन्स्टिट्यूशन में भी यही है कि सेंटर के पास ज़्यादा पावर्स हैं और प्रोविंसेस के पास थोड़ी पावर्स हैं। उसके बाद है कि नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के constitution suggested kind of government for the country, तो वो सजेस्ट करता है government parliamentary form of government.